अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम है आमिर। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। आज की मेरी ये video MiniTool data recovery software के बारे में है। MiniTool data recovery software की मदद से आप अपनी हार्ड ड्राइव, मेमोरी कार्ड और यूएसबी से डाटा रिकवर कर सकते हो। अब आगे मैं आपको इस वीडियो में ये बताऊंगा कि आप MiniTool Data Recovery software को लाइफ टाइम के लिए कैसे खरीद सकते हैं। तो सबसे पहले आपने गूगल सर्च बार में मिनी टूल डाटा रिकवरी लिखकर सर्च करना है। फिर आपने इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। इस वेबसाइट का लिंक मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। यहाँ पर आपने सबसे पहले यूटिलिटीज़ पर क्लिक करना है। फिर आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर डाटा रिकवरी सॉफ्टवेयर के दो लाइसेंस हैं। पहला लाइसेंस सिर्फ पर्सनल इस्तेमाल के लिए है और दूसरे लाइसेंस को आप बिजनेस के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं आपको यही रिकमेंड करूंगा कि आप डाटा रिकवरी सॉफ्टवेयर का सिर्फ बिजनेस लाइसेंस ही खरीदें। डाटा रिकवरी सॉफ्टवेयर का बिजनेस लाइसेंस खरीदने के लिए आपने यहाँ बिजनेस पर क्लिक करना है। MiniTool Power Data Recovery का लाइफ टाइम लाइसेंस खरीदने के लिए आपने यहाँ बाय now पर क्लिक करना है। कमर्शियल लाइफ टाइम लाइसेंस खरीदने के लिए आपने यहाँ फॉर बिजनेस यूजर्स पर क्लिक करना है। आपके सामने ये चार लाइसेंस शो होंगे। ये चारों के चारों लाइफ टाइम लाइसेंस हैं। इनमें से आपने सिर्फ बिजनेस डिलक्स के परपेचुअल लाइसेंस को ही खरीदना है। इसकी कीमत 199 डॉलर है। इस लाइसेंस को आप एक कंप्यूटर पर लाइफ टाइम के लिए इस्तेमाल कर सकोगे और इस लाइसेंस की आपको लाइफ टाइम फ्री अपग्रेड दस्तयाब होंगी। और सबसे बड़ी बात यह कि आप इस लाइफ टाइम लाइसेंस को कमर्शियल मकासद के लिए भी इस्तेमाल कर सकेंगे। इस लाइफ टाइम लाइसेंस को खरीदने के लिए आपने यहाँ फिर से बाय now पर क्लिक करना है। उसके बाद आपने यहाँ पर अपनी बिलिंग इंफॉर्मेशन एंटर करनी है। पहले आपने अपना ईमेल या जीमेल एंटर करना है, मतलब जिस ईमेल या जीमेल से आप इस सॉफ्टवेयर को खरीदना चाहते हैं। फिर अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम एंटर करना है। उसके बाद आपने अपने कंट्री का नाम सिलेक्ट करना है। फिर अपने सिटी का पोस्टल कोड एंटर करना है। यहाँ अपने सिटी का नाम एंटर करना है। फिर अपनी कंपनी का नाम एंटर करना है और उसके बाद आपने अपना एड्रेस एंटर करना है जहां आप रहते हैं। यहाँ से आपने थोड़ा ऊपर आना है। यहाँ आपने अपने बैंक कार्ड की इंफॉर्मेशन एंटर करनी है। पहले अपने बैंक कार्ड का नंबर एंटर करना है। उसके बाद अपने बैंक कार्ड की एक्सपायरी डेट एंटर करनी है। फिर अपने बैंक कार्ड का सिक्योरिटी कोड एंटर करना है और आखिर में आपने यहाँ बाय now पर क्लिक कर देना है। MiniTool Power Data Recovery software को खरीदने के बाद रजिस्ट्रेशन की आपके ईमेल या जीमेल पर एक एसएमएस के जरिए भेज दी जाएगी। आप इस रजिस्ट्रेशन की के जरिए सॉफ्टवेयर को रजिस्टर कर सकेंगे और इसके बाद आप इस सॉफ्टवेयर को लाइफ टाइम के लिए इस्तेमाल कर सकेंगे। और यहाँ पर मैं आपको ये बात जरूर बताना चाहूंगा कि इस वीडियो को बनाने का मकसद इस सॉफ्टवेयर को प्रमोट करना नहीं है, बस आपको सही इन्फॉर्मेशन देना है कि आपको कौन सा लाइफ टाइम सॉफ्टवेयर बाय करना चाहिए। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर जरूर क्लिक करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।